Hello friends, welcome to crazy Gktrick. आज हम History का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन लेके आए हैं आपके लिए, जहां पर हम 100 से ज़्यादा क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और इन क्वेश्चन के साथ हम उनकी डिटेल को भी डिस्कस करेंगे, जिससे हमारे लगभग 250 से 300 क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस सेशन को बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आने वाले एग्जाम्स के लिए ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आने वाले समय में हम देखते हैं कि SSC के पेपर आने वाले हैं, खासकर SSC सीपीओ का पेपर बहुत ही पास है। इसी के साथ SSC के और भी पेपर शेड्यूल हैं और भी स्टेट एग्जाम शेड्यूल हैं, तो उन सब स्टूडेंट्स के लिए ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। इस सेशन को आप ध्यान से देखेंगे तो आपका रिवीजन बहुत अच्छे से हो जाएगा, आपको पता चलेगा कि कौन सा एरिया है History का जहाँ पर आप वीक हैं, और साथ में अगर आप आंसर्स भी देते चलेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस वक्त आपको History में कितनी और मेहनत करने की ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स, आइए चालू करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? Which foreign traveller first visited India? Options हैं ह्वेनसांग, मेगास्थनीज, इत्सिंग, फाहियान। इसका करेक्ट आंसर है बी मेगास्थनीज। मेगास्थनीज इंडिया में चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पर आए थे। इनको सेल्यूकस निकेटर ने भेजा था और इन्होंने किताब लिखी थी इंडिका, जिसके अंदर इन्होंने मौर्य साम्राज्य के बारे में बताया था। ये एक ग्रीक एम्बेसडर थे। उसके बाद दूसरे ग्रीक एम्बेसडर आए थे डिमेचोस, जिनको भेजा गया था एंटियोकस वन के द्वारा, जो कि पुत्र थे सेल्यूकस निकेटर के, और इनको भेजा गया था बिंदुसार के टाइम पर, जो कि पुत्र थे चंद्रगुप्त मौर्य के। बिंदुसार को हम फ्रेंड्स अमृत घटा के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद हम देखते हैं एक और इम्पॉर्टेंट ग्रीस ट्रैवलर जो हैं प्टॉलेमी, जो कि एक जोग्राफर थे, जिन्होंने किताब लिखी द ज्योग्राफी ऑफ इंडिया, जिसके अंदर उन्होंने इंडिया के भूगोल को समझाया था। फाहियान फ्रेंड्स इंडिया में आए थे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के टाइम पर, जिनको हम चंद्रगुप्त द्वितीय के नाम से भी जानते हैं। फाहियान चाइना से आए थे और इन्होंने किताब लिखी थी फोग यूजी। वो इंडिया में बौद्धिक धर्म को देखने आए थे और उन्होंने लुम्बिनी को भी विजिट किया था। ह्वेनसांग भी चाइना से आए थे और इनकी किताब थी सी यू की। ये हर्षवर्धन के टाइम पर आए थे। इत्सिंग भी चाइना से आए थे और ये भी इंडिया में बौद्धिक धर्म को देखने आए थे। आइए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन है, किस पुरास्थल के दुर्ग में 7 अग्निकुंड प्राप्त होते हैं? 7 fire pits have been found in the fort of which ancient place? A option है हड़प्पा, बी है मोहनजोदारो, सी है लोथल और डी है कालीबंगन। इस क्वेश्चन का सही आंसर है डी कालीबंगन।
कालीबंगन से हमको लकड़ी का हल भी मिलता है, वुडन प्लॉ मिलता है। इसके साथ साथ हमको वहाँ पर लकड़ी से बनी नालियाँ भी मिलती हैं। कालीबंगन से हमको अर्थक्वेक का एविडेंस भी मिलता है। कालीबंगन की एक और यूनिक बात यह है कि हड़प्पा में हर सिटी को दो पार्ट में डिवाइड किया गया था, दो टाउन में डिवाइड किया गया था और अधिकतर जगह पर हम देखते हैं कि अपर टाउन को किलाबंद करा जाता था, फोर्टिफाइड करा जाता था, मगर कालीबंगन में लोअर टाउन को भी फोर्टिफाइड किया गया था। ये भी एक यूनिक चीज़ हमको कालीबंगन से देखने को मिलती है। कालीबंगन से हमको ऊँट की हड्डियां भी प्राप्त होती हैं। कालीबंगन की साइट हमको फ्रेंड्स राजस्थान में मिलती है। फिर हम बात करते हैं लोथल की। लोथल की साइट गुजरात में है और ये एक पोर्ट सिटी है, यानी कि बंदरगाह है। यहाँ पर हमको राइस का एविडेंस मिलता है। इसी के साथ हमको यहाँ पर शतरंज का एविडेंस भी मिलता है। लोथल में हमको हाथी के दांत से बनाए हुए वेट बैलेंस भी मिलते हैं, आइवरी वेट बैलेंस मिलते हैं लोथल से। अगर हड़प्पा की बात करें तो हड़प्पा को खोजा गया था दयाराम साहनी द्वारा 1921 में और ये सबसे पहली साइट थी सिंधु घाटी सभ्यता की जो खोजी गई थी। ये रवि नदी के किनारे पर है और इस समय ये पाकिस्तान में है। हड़प्पा से हमको मदर गॉडेस के एविडेंस मिलते हैं, फैलिस वर्शिप के एविडेंस मिलते हैं। यहाँ पर हमको एक ग्रेवयार्ड भी मिलता है, यानी कि शमशान घाट, और उस शमशान घाट में हम देखते हैं कि कॉफिन बरियल होता था, यानी कि ताबूत के अंदर लोगों को यहाँ पर दफनाया जाता था। यहाँ से हमको बुलक काट यानी कि बैलगाड़ी के एविडेंस भी मिलते हैं। उसके बाद हम देखते हैं मोहनजोदारो, जो बहुत इंपॉर्टेंट साइट है सिंधु घाटी सभ्यता की। इस समय ये भी पाकिस्तान में है और ये सिंधु घाटी के तट पर है। मोहनजोदारो में हमको देखने को मिलता है ग्रेट बाथ यानी कि स्नान गृह। तांबे की डांसिंग गर्ल भी हमको मोहनजोदारो से मिलती है। पशुपतिनाथ की सील भी हमको मोहनजोदारो से मिलती है। यहाँ पर एक दाढ़ी वाले आदमी की स्टैचू भी मिलती है मोहनजोदारो से। मोहनजोदारो में हमको अंगाग्रह भी मिलता है, ग्रेनरी भी मिलती है। इस क्वेश्चन का आंसर था डी, कालीबंगन। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ब्रह्मसूत्र किसका भाग है? Brahmasutra is a part of which of the following? Option हैं ए न्याय, बी वेदांत, सी व्याकरण, डी ज्योतिष यानी कि एस्ट्रोलॉजी। इसका आंसर है बी वेदांत। ब्रह्मसूत्र को सरिस्का सूत्र के नाम से भी जाना जाता है, उत्तर मीमांसा के नाम से भी जाना जाता है। इसको लिखा गया था बदारन जी के द्वारा। और यहाँ पर हमको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात नोट करना चाहिए कि उपनिषद, भगवत गीता और ब्रह्मसूत्र मिलकर प्रस्थानत्रय बनाते हैं और ये प्रस्थानत्रय बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वेदांत का। फ्रेंड्स, वेदांत फिलोसफी पॉपुलर होती है शंकराचार्य जी द्वारा, जिन्होंने इन सब चीज़ों को लेकर लिखा है। शंकराचार्य जी के साथ साथ यहाँ पर रामानुजाचार्य जी, माधवाचार्य जी जैसे संतों ने भी वेदांत फिलोसफी को आगे बढ़ाया। और मॉडर्न टाइम्स में हम देखते हैं कि स्वामी विवेकानंद जी ने भी वेदांता फिलोसफी को फॉलो किया था। यहाँ पर ऑप्शन में फ्रेंड्स न्याय भी दिया हुआ है। न्याय फिलोसफी दी गई थी गौतम मुनि द्वारा, इसको भी याद रखिएगा, इस पर भी क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पर हम ऑप्शन में देखते हैं ग्रामर और ज्योतिष, ये पार्ट है वेदांत के, वेदांग के अंदर छह चीजें आती हैं। पहली है कल्पा, दूसरी है शिक्षा, तीसरी है व्याकरण, चौथी है नियुक्ता, पांचवी है छंदा और छठी होती है ज्योतिष। वेदांगास जो हैं स्मृति लिटरेचर के अंदर आते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से वो व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवानाम पियदासी भी था? Who among the following is the person whose name was also Devanam Piyadasi? यहाँ पर ऑप्शन है A king Ashoka, B option है चंद्रगुप्त मौर्य, सी ऑप्शन है गौतम बुद्ध और डी ऑप्शन है महावीर जैन। इसका राइट आंसर है ए किंग अशोक। सम्राट अशोक ने अपने साम्राज्य में पिलर्स पर अपना नाम लिखवाया था प्रिया नाम दासी के नाम से, और पिलर्स के अलावा रॉक पर भी उनका नाम इसी तरह से देखने को मिलता है। और उनके असली नाम के बारे में हमको पता चलता है मस्की में एक रॉक एडिक्ट मिली है उसके अंदर। तो फ्रेंड्स इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है कि उनका असली नाम हमको कहाँ मिला, तो उनका असली नाम हमको मिलता है मस्की में। इस बात को भी याद रखिएगा। अशोका के पिलर पर बहुत सारी भाषाएं लिखी गई हैं, जिनमें से एक है ब्राह्मणी, और ब्राह्मणी स्क्रिप्ट को यहाँ पर डिसाइफर करा था जेम्स प्रिंसेप ने। इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है, तो इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कौन से शासकों ने एलोरा मंदिर का निर्माण कराया? Which rulers build the Ellora temples? Option हैं A Chalukyas, B Shungas, C Rashtrakutas, D Pallavas. इसका सही आंसर है सी राष्ट्रकूटास। एलोरा हमको महाराष्ट्र में सह्याद्री पर्वतों के अंदर देखने को मिलती है। अजंता भी इससे बहुत पास है। यहाँ पर अजंता और एलोरा में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि अजंता में हमको सिर्फ बौद्धिक धर्म से रिलेटेड पेंटिंग मिलती हैं, मगर एलोरा में हमको बौद्धिक, जैन और हिंदू तीनों धर्म से पेंटिंग मिलती हैं और मंदिर मिलते हैं। एलोरा का सबसे फेमस मंदिर है कैलाशनाथ मंदिर, जो हमको गुफा नंबर 16 में देखने को मिलता है, और ये मंदिर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर भी आता है। एलोरा और अजंता दोनों ही वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर आती हैं। कैलाशनाथ मंदिर को बनवाया था कृष्णा वन ने, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। खलीफा से प्रतिष्ठान पत्र मांगने और प्राप्त करने वाले प्रथम सुल्तान कौन थे? Who was the first sultan to ask and receive a certificate of investiture from the caliph? Option A है Iltutmish, B Balban, C Firoz Shah Tughlaq, D Alauddin Khilji. इसका आंसर है ए इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने ही तुर्गान चहलगानी को बनाया था, जिसको हम चालीसा के नाम से जानते हैं। इसी के साथ इल्तुतमिश ने सरे जानदार का भी गठन करा था, जो कि बॉडीगार्ड्स थे राजशाही के। इल्तुतमिश ने ही टंका, जो कि चांदी के कॉइन थे, और जिंदल, जो कि तांबे के कॉइन थे, वो लॉन्च किए थे। इल्तुतमिश ने ही दिल्ली सल्तनत की राजधानी लाहौर से दिल्ली शिफ्ट की थी, और इल्तुतमिश ने अपना उत्तराधिकारी रजिया सुल्तान अपनी बेटी को बनाया था। इन सब पॉइंट्स को भी नोट करिएगा, इनमें से किसी भी पॉइंट पर क्वेश्चन आ सकता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किस वर्ष में किया था? In which year did Alexander invade India? Option A है 326 ईसा पूर्व, ऑप्शन बी है 316 ईसा पूर्व, ऑप्शन सी है 346 ईसा पूर्व, ऑप्शन डी है 356 ईसा पूर्व। यहाँ पर आंसर है ऑप्शन ए 326 ईसा पूर्व।
अलेक्जेंडर जब इंडिया में आया तो उसने लड़ाई की थी किंग पोरस से और इनके बीच की लड़ाई को बोला जाता है बैटल ऑफ द हेडिस्फिस। ये बैटल झेलम नदी के किनारे पर लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अलमगीरपुर किस नदी के किनारे स्थित है? Alamgirpur is situated on the river of which bank? Option A Yamuna, B Hindon, C Ramganga, D none of the above, यानी कि उपयुक्त में से कोई भी नहीं। यहाँ पर सही आंसर है बी हिंडन रिवर। अलमगीरपुर सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे पूर्वी साइट है, ईस्टर्न मोस्ट साइट है। ये इस समय उत्तर प्रदेश में है। सिंधु घाटी सभ्यता की वेस्टर्न मोस्ट साइट है सुतका कैंडो, जो इस वक्त पाकिस्तान में है और ये दक्ष नदी के किनारे पर है। उत्तर की साइट है मांडा, जो चेनाब नदी के किनारे पर है और जम्मू एंड कश्मीर के अंदर आती है। और सदर्न मोस्ट साइट यानी कि दक्षिण में है दैमाबाद, जो महाराष्ट्र में आती है, गोदावरी नदी के किनारे पर। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बाजार विनियम प्रणाली आरंभ की गई थी। Market regulation system was introduced by A Muhammad bin Tughlaq, B Iltutmish, C Alauddin Khilji, D Ghiyasuddin. यहाँ पर सही आंसर है सी अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सैनिकों की सैलरी फिक्स कर दी थी और उसको सेना को बढ़ाना था, इसलिए उसने मार्केट रेगुलेशन को लाया ताकि वो मार्केट में इन्फ्लेशन को यानी कि महंगाई को कंट्रोल कर सके। अलाउद्दीन खिलजी ने टाइटल लिया था सिकंदर सानी का। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में हमको पता चलता है आमिर खुसरो की किताब कज़ा इन उल फुतुस से। इसी के साथ फ्रेंड्स, अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली सल्तनत को सदर्न इंडिया तक लेके गए, दक्षिण भारत तक लेके गए थे और इस कैंपेन की जिम्मेदारी दी गई थी मलिक काफूर को। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना के निरीक्षण के अंदर दाग और हुलिया की प्रथा को चालू किया था। अलाउद्दीन खिलजी का लैंड रेवेन्यू सिस्टम यानी कि भू राजस्व सिस्टम को मसाहत सिस्टम बोला जाता है। यहाँ पर उन्होंने एक नया डिपार्टमेंट भी बनाया था जिसको दीवाने मुस्तखराज बोला जाता है। दीवाने रिसायत करके डिपार्टमेंट भी बनाया था और अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पर जासूसों को मुनियम्स कहा जाता था। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक अपडेट देना चाहूँगा। फ्रेंड्स, Crazy Gktrick ने रूट ऐप लॉन्च की है, जहां पर Crazy Gktrick की फैकल्टीज़ आपको लाइव पढ़ाती हैं। वहां पर आप फैकल्टीज़ के साथ लाइव इंटरेक्शन कर सकते हैं। और यहां पर हाल ही में SSC बैच को लॉन्च किया गया है। फ्रेंड्स, SSC के अंदर हमको आने वाले समय में बहुत ज़्यादा वैकेंसीज देखने को मिल सकती हैं। अगर आप SSC की तैयारी सीरियसली करना चाहते हैं तो इस बैच को ज़रूर ज्वाइन करें। यहाँ पर SSC cgl लेवल तक का पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा और एक टारगेटेड बैच बनाया गया है जहाँ पर सिर्फ SSC को ध्यान में रखकर यहाँ पर तैयारी कराई जाती है। इसी के साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी एक सब्जेक्ट को स्पेसिफिकली पढ़ना चाहते हैं, किसी भी सब्जेक्ट का फाउंडेशन बनाना चाहते हैं, तो यहाँ पर हर सब्जेक्ट के आपको फाउंडेशन बैच भी देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको History का फाउंडेशन बैच देखने को मिलेगा, ज्योग्राफी का, पॉलिटी का, मैथमेटिक्स का और साथ में इंग्लिश का। और बहुत ही जल्द आपको यहाँ पर इकोनॉमी का, आर्ट एंड कल्चर का और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स का फाउंडेशन बैच देखने को मिलेगा।
तो फ्रेंड्स, एक बार रूट ऐप को डाउनलोड जरूर करें, वहाँ पर इन कोर्सेज को विजिट करें। इसी के साथ रूट ऐप पर बहुत सारा फ्री कंटेंट भी है जो आपको वहाँ पर मिल सकता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कौन सा प्रतीक गौतम बुद्ध के जन्म का प्रतिनिधित्व करता है? Which symbol represent the birth of Gautam Buddha? Option A Bodhi tree, option B Kamal lotus, option C घोड़ा हॉर्स, ऑप्शन डी पहिया व्हील। इसका सही आंसर है option B lotus. Bodhi tree represent करता है कि गौतम बुद्ध जी को निर्वाण प्राप्त हुआ है, यानी कि उनको एनलाइटनमेंट प्राप्त हुआ है। यहाँ पर हॉर्स रिप्रेजेंट करता है महाअभिनिष्कर्मा, यानी कि जिस समय गौतम बुद्ध जी ने अपने घर को त्यागा था, गृहस्थ जीवन को त्यागा था, निर्वाण की खोज में उस घटना को रिप्रेजेंट करता है हॉर्स। यहाँ पर व्हील रिप्रेजेंट करता है धर्म चक्र परिवर्तन। जिस समय गौतम बुद्ध जी ने सारनाथ में अपना पहला सरमन दिया, उपदेश दिया, उस बात को रिप्रेजेंट करता है व्हील यानी कि चक्र, धर्म चक्र परिवर्तन बोलते हैं उस घटना को। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जोधपुर के निकट ओसियान नामक शहर किस वंश के राजपूत शासकों ने विकसित किया था? The city of Osian near Jodhpur was developed by the Rajput kings of which dynasty? Option A A Parmars, B Pratiharas, C Rashtrakutas, D Chauhans. इसका सही आंसर है ऑप्शन बी प्रतिहारास। इनको हम गुज्जरा प्रतिहारास भी बोलते हैं। इन्होंने इस सिटी को डेवलप किया था। यहाँ पर प्रसिद्ध टेम्पल्स बनाए गए थे प्रतिहार राजवंश द्वारा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। गुप्ता स्थापत्य कला का सर्वोत्कृष्ट मंदिर निम्न में से कौन सा है? Which of the following is the best example of Gupta architecture? Option A Bhitargaon का मंदिर, ऑप्शन सी देवगढ़ का दशावतार मंदिर, ऑप्शन सी भुमरा का शिव मंदिर, ऑप्शन डी तिगवा का विष्णु मंदिर। यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन बी देवगढ़ का दश अवतार मंदिर। इस टेम्पल को फ्रेंड्स पंचयंत्रा टेम्पल भी बोला जाता है और सागरमर टेम्पल भी बोला जाता है। इसका कंस्ट्रक्शन लगभग 425 से लेकर 525 ईडी के बीच में हुआ था। इस टेम्पल को खोजा गया था कैप्टन चार्ल्स स्टैनन द्वारा और अलेक्जेंडर कनिंघम ने इसका नाम रखा था Dashavatar temple. Alexander Cunningham friends India के आर्कियोलॉजिकल सर्वे के फर्स्ट गवर्नर जनरल रहे थे। विष्णु धर्मोत्तरा पुराण में सर्वत्र भद्रा टेम्पल की बात की जाती है और दश अवतार टेम्पल उससे काफ़ी समानता रखता है, इसलिए यहाँ पर यह मानना है कि सर्वोद्भद्रा टेम्प कि सर्वोभद्रा टेम्पल का ही स्वरूप है दस अवतार टेम्पल। भितरगांव का मंदिर उन मंदिरों में से है जहाँ पर हमको सबसे पहले ईंट का प्रयोग दिखता है टेम्पल बनाने के लिए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अजंता की चित्रकारी में क्या निरूपित किया गया है? What is represented in the paintings of Ajanta? A Ramayana, B Mahabharata, C Jataka, D Panchatantra.
इसका आंसर है C Jataka stories. Jataka stories Gautam Buddha ji के जीवन काल को बिलोंग करती हैं। खासकर यहाँ पर गौतम बुद्ध जी के पिछले जन्मों की बातें की जाती हैं जातका स्टोरीज के अंदर, और उन्हीं स्टोरीज के बेसिस पर हम देखते हैं कि अजंता में पेंटिंग की गई है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बहमनी साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? Where was the capital of Bahmani kingdom? Option A Gulmarg, option B Berar, option C Ahmednagar, option D Hampi. यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन ए गुलमर्ग। बहमनी किंगडम के संस्थापक थे हसन गंगू। बहमनी साम्राज्य का समकालीन था विजयनगर साम्राज्य और उसकी राजधानी थी हम्पी। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अकबर का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? At which place is Akbar's tomb situated? Option A Sikandra, option B Agra, option C Fatehpur Sikri, option D Allahabad. यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन ए सिकंदरा। अकबर का मकबरा उनके बेटे जहांगीर ने बनवाया था सिकंदरा में, जो आगरा के पास एक छोटा सा शहर है। अकबर ने खुद आगरा में एक आगरा फोर्ट बनवाया है और फतेहपुर सीकरी अकबर ने इस सिटी को बनवाया था। इसका मतलब होता है सिटी ऑफ विक्ट्रीज। यहाँ पर अकबर ने फेमस बुलंद दरवाज़ा बनवाया, जो उन्होंने गुजरात पर और दक्कन की विजय के बाद बनवाया था। फतेहपुर सीकरी को अकबर ने अपनी राजधानी बनाया था। यहाँ पर उन्होंने जामा मस्जिद बनवाई थी और सलीम चिश्ती जी का मकबरा भी बनवाया था। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त धातु कौन सी थी? What was the first metal used by humans? A सोना, बी चांदी, सी तांबा यानी कॉपर, डी लोहा। इसका सही आंसर है फ्रेंड्स सी तांबा यानी कि कॉपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तराइन का द्वितीय युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? The second battle of Tarain was fought between A Sikandar and Porus, B Jaichand and Mohammad Ghori, C Akbar and Hemu, D Prithviraj Chauhan and Mohammad Ghori. सही आंसर है डी पृथ्वीराज चौहान एंड मोहम्मद गौरी। पहला बैटल भी इनके बीच लड़ा गया था। पहला बैटल 1191 एडी, सेकंड बैटल 1192 एडी में लड़ा गया था और सेकंड बैटल में पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं और पहले बैटल में पृथ्वीराज चौहान जीतते हैं। अकबर और हेमू के बीच पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी 1556 एडी में। जयचंद और मोहम्मद गौरी के बीच बैटल ऑफ चंदावार हुआ था 1194 एडी में। सिकंदर और पोरस के बीच बैटल ऑफ हाइडेस्फिस हुआ था 326 बीसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसको दी गई है? Who has been given the title of Indian Napoleon?
A Chandragupta Maurya, B Samudragupta, C Chandragupta one, D Harshavardhana. सही आंसर है बी समुद्रगुप्त। इनको इंडिया का नेपोलियन बोला जाता है और साउथ इंडिया का नेपोलियन बोला जाता है राजेंद्र प्रथम को, जो चोला डायनेस्टी को बिलोंग करते हैं। समुद्रगुप्त के बारे में हमको प्रयाग प्रशस्ति इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन से पता चलता है, जो लिखी गई थी उनके ही दरबारी हरिसेन द्वारा। प्रयाग प्रशस्ति के अंदर यह बताया गया है कि समुद्रगुप्त ने कोई भी युद्ध नहीं हारा था और उन्होंने पूरे भारतीय जम्बू द्वीप पर अपना स्वामित्व स्थापित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्ता संवत को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? Who is credited with starting the Gupta era? A Chandragupta one, B Chandragupta two, C Samudragupta, D Skandagupta. यहाँ पर सही आंसर है चंद्रगुप्त वन। इन्होंने ही गुप्ता संवत को चालू किया था। गुप्ता वंश के संस्थापक थे श्री गुप्ता और चंद्रगुप्त वन को real founder of Gupta dynasty भी बोला जाता है। इन्होंने लिच्छवी प्रिंसेस कुमार देवी से शादी की थी और कुमार देवी और इनके ही पुत्र होते हैं समुद्रगुप्ता। गुप्ता एरा को स्टार्ट इन्होंने ही किया था और ये पहले गुप्ता राजा थे जिन्होंने महाराजाधिराज की उपाधि ली थी और सोने के सिक्के निकाले थे और उन सोने के सिक्कों में हमको कुमार देवी के बारे में भी पता चलता है। ऑप्शन बी में चंद्रगुप्त टू की बात की गई है। इनको चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है और ये पुत्र थे समुद्रगुप्ता के। स्कंद गुप्ता गुप्ता वंश के आखिरी प्रमुख शासकों में से एक हैं। इन्होंने हुंस के साथ लड़ाई करी थी जो सेंट्रल एशिया से इंडिया पर अटैक कर रहे थे। इसी के साथ उन्होंने सुदर्शन लेक को फिर से बनवाया था और ये वही सुदर्शन लेक है जिसको सबसे पहले बनवाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने, फिर उसको रिपेयर कराया था अशोक ने और फिर शाक्य के रुद्रदमन वन ने भी वहाँ पर काम करवाया, फिर स्कंद गुप्ता ने भी उस लेख पर काम करवाया। वहाँ पर शिलालेख है जिससे हमको ये सब पता चलता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया? Who repealed the Vernacular Press Act of 1878? A Lord Ripon, B Lord Lytton, C Lord Curzon, D Lord Minto. यहाँ पर सही ऑप्शन है ऑप्शन ए लॉर्ड रिपन। 1882 में लॉर्ड रिपन ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रिपील किया था, रद्द कर दिया था। इसको लागू किया था लॉर्ड लिटन ने 1878 में। लॉर्ड लिटन यहाँ पर जो राष्ट्रवादी गतिविधियाँ चल रही थी देश में उनको रोकना चाहते थे और जो कोई भी अखबार क्षेत्रीय भाषा में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ लिखता था उसका मुंह बंद करना चाहते थे, इसलिए इस एक्ट को गैगिंग एक्ट भी बोला गया था। इसको देखते हुए अमृत बाजार पत्रिका, जिसको शिशिर कुमार घोष और मोतीलाल घोष जी ने चालू किया था, उसकी भाषा को बदलकर उन्होंने रातों रात अंग्रेजी कर दिया था ताकि वो इस एक्ट से बच सकें। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगल पांडे ने किन दो अंग्रेज जनरलों की हत्या की थी? Which two British generals were killed by Mangal Pandey?
Option A Hewson and Waugh, option B Waugh and Harrison, option C Harrison and Mitchell, option D none of the above. यहाँ पर सही ऑप्शन है option A Hewson and Waugh. इन दोनों की हत्या की थी मंगल पांडे ने। Mangal Pandey thirty fourth Bengal native infantry को बिलोंग करते थे और 29 मार्च 1857 को उन्होंने ये विद्रोह किया था, जिसके बाद हम देखते हैं कि 1847 का विद्रोह चालू हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिल्ली सुल्तान ने कठोर नीति अपनाई? Which Delhi Sultan adopted a strict policy? A Alauddin Khilji, B Ghiyasuddin Tughlaq, C Balban, D Iltutmish. सही आंसर है सी बलबन। बलबन की पॉलिसी को रक्त और लौह की पॉलिसी भी बोला जाता है, policy of blood and iron. Balban गुलाम वंश का था और वह सुल्तान बनता है बारह सौ सड़सठ में। बलबन ने राजशाही को नियामत खुदाई कहा और जिल्ले इलाही की उपाधि ली थी। बलबन ने ही दीवान अर्ज़ और दीवान बरीद की स्थापना की थी। दीवान अर्ज़ मिलिट्री डिपार्टमेंट होता है और दीवान बरीद होता है जासूस डिपार्टमेंट। बलबन ने ही नौरोज का फेस्टिवल चालू किया था, जो कि एक ईरानियन फेस्टिवल है। बलबन ने राज दरबार के अंदर सिजदा और पेबोस की प्रथा को भी चालू किया था। बलबन गुलाम वंश का था और गुलाम वंश को हम मोमलुक वंश भी बोलते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाना साहिब के नाम से कौन प्रसिद्ध था? Who was famous as Nana Sahib? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बालाजी बाजीराव। बालाजी बाजीराव बाजीराव प्रथम के पुत्र थे। बाजीराव प्रथम की कहानी पर ही मूवी बनी थी बाजीराव मस्तानी। और बाजीराव प्रथम पुत्र थे बालाजी विश्वनाथ के, जिन्होंने पेशवा के पद के अंदर वंशवाद लाया और उसके बाद पेशवा का पद हमेशा इनके पास ही रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण विजय करने का मिशन अलाउद्दीन खिलजी ने किसे सौंपा? To whom did Alauddin Khilji entrusted the mission of conquering the south? A Khizr Khan, B Malik Kafur, C Sayaji Malik, D Ulugh Khan. इसका सही आंसर है बी मलिक काफूर। खिज्र खान और उलुग खान को अलाउद्दीन खिलजी ने मंगोल से लड़ने के लिए भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? Where did the British set up their first factory in India? A Mumbai, B Surat, C Sunnati, D Madras. इसका सही आंसर है बी सूरत। 1613 एडी में ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर अपनी पहली फैक्ट्री स्टैब्लिश की थी।
दूसरी फैक्ट्री अंग्रेजों ने मसूलीपट्टनम में 1616 में इस्टेब्लिश की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? What was the last dynasty of Delhi Sultanate? Lodi वंश, गुलाम वंश, खिलजी वंश, सैयद वंश। सही आंसर है ए, लोदी वंश। लोदी वंश के आखिरी राजा थे इब्राहिम लोदी, जिनको बाबर ने हराया था पहले बैटल ऑफ पानीपत में, जो हुआ था 1526 एडी में। दिल्ली सल्तनत के अंदर सबसे पहला वंश था गुलाम वंश, जिसको हम मुमलुक वंश भी बोलते हैं। उसके बाद आया था खिलजी वंश, उसके बाद तुगलक वंश, फिर सैयद वंश, फिर आता है लोदी वंश। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत में सबसे पहले आने वाले और सबसे बाद में जाने वाले कौन थे? The first to come to India and the last to leave were Portuguese, French, English, Dutch. यहाँ पर सही आंसर है पोर्चुगीज। सबसे पहले वास्को दा गामा ही इंडिया में आए थे और सबसे पहले पोर्चुगीज ने ही इंडिया पर अपना कब्जा करना चालू किया था। सबसे आखिरी में हम देखते हैं कि इंडिया में ऑपरेशन विजय के तहत गोवा को आज़ाद किया जाता है 1961 में, इसलिए सबसे लंबे समय तक रुके भी पोर्चुगीज ही थे इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुर्तगालियों ने भारत की भूमि पर अपना पहला किला किस राजा के राज्य क्षेत्र में बनवाया था? In which king's territory did the Portuguese build their first fort on the land of India? A Calicut, B Cochin, C Goa, D Bijapur. इसका सही आंसर है ए कैलिकट। 1500 में पोर्चुगीज के पेड्रो कैब्रल ने कोझिकोडा और कैननकोर के राजा के साथ संधि करी और पहली फैक्ट्री कैलिकट में स्थापित की। ये इंडिया में ही नहीं बल्कि एशिया में भी पहली फैक्ट्री थी किसी यूरोपियन देश की। गुप्ता काल के दौरान भारत में जबरन मजदूरी विष्टि के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? With reference to forced labour in India during Gupta period, which one of the following statement is correct? Option A, इसे राज की आय का स्रोत माना जाता था, लोगों द्वारा भुगतान किए जाने वाला कर माना जाता था। ऑप्शन बी, गुप्ता साम्राज्य के मध्य प्रदेश और काठियावाड़ क्षेत्रों में ये पूरी तरह से अनुपस्थित था। ऑप्शन सी, मजबूर मजदूर साप्ताहिक मजदूरी का हकदार था। ऑप्शन डी, मजदूर के बड़े बेटे को मजबूर मजदूर के रूप में भेजा जाता था। इसका सही ऑप्शन है ए, इसे राज का कर माना जाता था और सोर्स ऑफ रेवेन्यू माना जाता था गुप्ता पीरियड में। इसके साथ हम देखते हैं कि गुप्ता काल के दौरान बाली टैक्स लगता है, भागा टैक्स लगता है, भोग टैक्स लगता है और हिरण्य टैक्स लगता है। हिरण्य टैक्स में नगद सोना दिया जाता था राज परिवार को। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, with reference to Mian Tansen which of the following statement is not correct. Mian Tansen के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तानसेन की उपाधि सम्राट अकबर ने दी थी। Tansen was a title given to him by Emperor Akbar. Tansen composed Dhrupad on Hindu god and goddesses. Tansen ने हिंदू देवी देवताओं पर ध्रुपद की रचना की। Tansen composed song on his patrons. Tansen ने अपने संरक्षकों के लिए गीतों की रचना की। Tansen invented many ragas. Tansen ने कई रागों का आविष्कार किया। यहाँ पर हमको गलत स्टेटमेंट चूज करना है। यहाँ पर ऑप्शन ए को छोड़कर बाकी सभी स्टेटमेंट सही हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तानसेन का असली नाम रामतनु पांडे था और उनको तानसेन की उपाधि दी गई थी ग्वालियर के राजा विक्रमजीत के द्वारा। उनको अकबर ने टाइटल दिया था कथा बहरैन वानी विलास। तानसेन राजा रामचंद्र सिंह के दरबार में पोएट थे। उसके बाद उनको अकबर के पास भेजा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following Mughal emperors shifted emphasis from illustrated manuscripts to album and individual portraits? निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने सचित पांडुलिपियों से एल्बम और व्यक्तिगत चित्र पर जोर दिया? A Humayun, B Akbar, C Jahangir, D Shahjahan. यहाँ सही आंसर है ऑप्शन सी जहांगीर। जहांगीर खुद भी एक बहुत कुशल पेंटर थे और उनके टाइम पर ही उस्ताद मंसूर करके पेंटर हमको देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following foreign travellers elaborately discussed about the diamonds and diamond mines of India? निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने भारत के हीरे और हीरे की खानों के बारे में विस्तार से चर्चा की? A Francois Bernier, B Jean Baptiste Tavernier, C Jean de Thevenot, D Abbe Bartholomew Caire. यहाँ पर सही आंसर है बी जीन बैप्टिस्ट ट्रेवेनियर। ये सत्रहवीं शताब्दी में फ्रांस से आए थे और इन्होंने इंडिया के डायमंड्स और डायमंड्स की खानों को लेकर एक किताब भी लिखी थी। फ्रांकोसिस बर्नियर भी इंडिया आए थे मुगल दरबार के टाइम पर और वो भी फ्रांस से आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with reference to the economic history of medieval India the term Agraghata refers to. मध्यकालीन भारत के आर्थिक इतिहास के संदर्भ में अग्रघटा शब्द का अर्थ है ए बॉन्डेड लेबर बंधुआ मजदूर, B land grants made to military officers सैन्य अधिकारियों को दिए गए भूमि अनुदान, C water wheel used in the irrigation of land भूमि की सिंचाई में प्रयुक्त जल चक्र, D waste land converted to cultivated land बंजर भूमि को खेती योग्य भूमि में परिवर्तित करना। यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन सी भूमि की सिंचाई में प्रयुक्त जल चक्र अग्रघटा। दिल्ली सल्तनत के समय पर हम देखते हैं कि इसको यूज़ किया जाता है इंडिया में। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, with reference to cultural history of India, the memorising of chronicles, dynastic histories and epic tales was the profession of which of the following. Bharat की सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में इतिहास, वंशवादी इतिहास और महाकाव्य कथाओं को याद रखना निम्नलिखित में से किसका पेशा था? ए श्रमण, बी परिव्राजक, सी अग्रहारिका, डी मागध। इसका सही आंसर है डी मागध। श्रमण परंपरा हमको देखने को मिलती है 600 ईसा पूर्व के आसपास, जब बौद्धिक भिक्षु, जैन भिक्षु, आजीविकास और भी बहुत सारे पंथ देखने को मिले थे हमको इंडिया में। उस समय हमको 600 से ज़्यादा अलग-अलग सेक्ट्स देखने को मिले थे। उस परंपरा को श्रमण परंपरा बोला जाता है। परिव्राजक वो लोग कहलाते हैं जो सच की तलाश में एक जगह नहीं रहते हैं, वो अपना घर छोड़ देते हैं और जंगल जंगल गांव गांव भटकते हैं सच की तलाश में। एग्जाम्पल के तौर पर महावीर जी, गौतम बुद्ध जी, महाकाली कौशाला जी, ये सब इनके अंदर आएंगे। अग्रहारिका उन लोगों को कहा जाता है जिन लोगों को भूमि अनुदान में मिलती है और फिर वो उस भूमि की देखभाल करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर था ऑप्शन डी मागध, जो लोग Indian History की कहानियों को याद रखते थे। आइए देखते हैं next question. Banjara during the medieval period of Indian history were generally. भारतीय इतिहास के मध्यकाल के दौरान बंजारे आमतौर पर थे ए एग्रीकल्चरिस्ट कृषक, बी वॉरियर्स योद्धा, सी वीवर्स बुनकर, डी ट्रेडर्स व्यापारी। यहाँ पर सही आंसर है डी व्यापारी। अगला क्वेश्चन है, consider the following. The arrival of Babur into India led to the introduction of gunpowder in the subcontinent, introduction of the arches and dome in the region's architecture, establishment of Timurid dynasty in the region. Babur के आगमन के कारण उपमहाद्वीप में बारूद की शुरुआत हुई, क्षेत्र की वास्तुकला में महरम और गुम्बद का परिचय आया, क्षेत्र में तैमूरिद वंश की स्थापना हुई। यहाँ पर हमको सही स्टेटमेंट चुनना है। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि गन पाउडर इंडिया में दिल्ली सल्तनत के टाइम ही आ गया था। सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि आर्चेस, डूम्स, गुम्बद भी हमको दिल्ली सल्तनत के टाइम देखने को मिलती हैं। यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, बाबर के आने के बाद तैमूराइट डायनेस्टी इंडिया में चालू होती है क्योंकि बाबर चंगेज़ खान और तैमूर के कुल को बिलोंग करता था, इसलिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा B three only. Next question है, which of the following rulers was a great supporter of Mahayana Buddhism. निम्न में से कौन सा शासक महायान बौद्ध पंथ का बहुत बड़ा समर्थक था? A Gondophares, B Chandragupta Maurya, C Kanishka, D Pushyamitra Shunga. यहाँ पर राइट आंसर है सी कनिष्का।
गोंडोफिनिस को इंडो पार्थियन साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य को हम जानते हैं कि वो मौर्य कुल के संस्थापक थे। कनिष्का कुषाण कुल को बिलोंग करते थे और ये यूची ट्राइब को बिलोंग करते थे, जो कि मंगोलिया के तरफ से इंडिया में आए थे। कनिष्का ने बौद्धिक धर्म को बहुत सपोर्ट किया और इनके शासनकाल में हम देखते हैं कि चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी इंडिया में 72 एडी में और एक काउंसिल कराई गई थी कश्मीर में। और इसी काउंसिल के दौरान हम देखते हैं कि बौद्धिक धर्म दो पंथों में बढ़ जाता है, महायान और हीनयान। इस संगति के चेयरमैन थे वासु मित्रा जी। फोर्थ ऑप्शन में हमने देखा था पुष्यमित्र शुंगा। पुष्यमित्र शुंगा ने आखिरी मौर्य कुल के राजा बृहद्रथ की हत्या की थी और जिसके बाद उन्होंने शुंग वंश की शुरुआत की थी मगध में। आइए देखते हैं next question. Which of the following later Mughal emperor had the surname Rangila? निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह का उपनाम रंगीला था? A Shah Alam two, B Muhammad Shah, C Ahmad Shah, D Jandar Shah. यहाँ पर सही आंसर है मोहम्मद शाह। मोहम्मद शाह मुगल साम्राज्य के बारहवें शासक थे और ये सैयद भाइयों की मदद से बादशाह बने थे और बाद में इन्होंने असफ जहाँ की मदद से सैयद भाइयों की हत्या करवा दी थी। इनके शासनकाल में ही नादिर शाह ने मुगल साम्राज्य पर आक्रमण किया था 1738 में और इस आक्रमण में नादिर शाह ने दिल्ली को तहस नहस कर दिया था और वो मुगलों के बनाए हुए पीकॉक थ्रोन को अपने साथ ले गए थे। इसके बाद हम देखते हैं 1748 में अहमद शाह अब्दाली ने मुगलों पर आक्रमण किया था। इनके शासनकाल में मुगल साम्राज्य का बहुत ज़्यादा पतन हो जाता है। मोहम्मद शाह को रंगीला इसलिए कहा जाता था क्योंकि इनको म्यूज़िक में, आर्ट में और डांस में काफ़ी रुचि थी। आइए देखते हैं next question. The earliest image of the human form of Buddha belongs to which art style? Buddha के मानव रूप की सबसे प्राचीन प्रतिमाएं किस कला शैली से संबंधित हैं? A Gandhara, B Mathura, C Pala, D Amravati. यहाँ पर सही आंसर है ए गांधार शैली। गांधार शैली हमको आज के अफगानिस्तान वाले एरिया में देखने को मिलती है और इस शैली में सबसे पहले गौतम बुद्ध जी की मूर्ति को बनाया गया और इस शैली के अंदर हम देखते हैं कि ग्रीक शैली का काफ़ी इन्फ्लुएंस था। मथुरा शैली हिंदुस्तान की स्वनिर्मित शैली थी जहाँ पर गौतम बुद्ध जी की इमेजेस को बनाया गया और अमरावती भी भारत की निजी शैली थी। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक अपडेट देना चाहूँगा। फ्रेंड्स, Crazy Gktrick ने रूट ऐप लॉन्च की है जहाँ पर Crazy Gktrick की फैकल्टीज़ आपको लाइव पढ़ाती हैं। वहाँ पर आप फैकल्टीज़ के साथ लाइव इंटरेक्शन कर सकते हैं और यहाँ पर हाल ही में SSC बैच को लॉन्च किया गया है। फ्रेंड्स, SSC के अंदर हमको आने वाले समय में बहुत ज़्यादा वैकेंसीज देखने को मिल सकती हैं। अगर आप SSC की तैयारी सीरियसली करना चाहते हैं तो इस बैच को ज़रूर ज्वाइन करें। यहाँ पर SSC cgl लेवल तक का पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा और एक टारगेटेड बैच बनाया गया है जहाँ पर सिर्फ SSC को ध्यान में रखकर यहाँ पर तैयारी कराई जाती है। इसी के साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी एक सब्जेक्ट को स्पेसिफिकली पढ़ना चाहते हैं, किसी भी सब्जेक्ट का फाउंडेशन बनाना चाहते हैं, तो यहाँ पर हर सब्जेक्ट के आपको फाउंडेशन बैच भी देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको History का फाउंडेशन बैच देखने को मिलेगा, ज्योग्राफी का, पॉलिटी का, मैथमेटिक्स का और साथ में इंग्लिश का। और बहुत ही जल्द आपको यहाँ पर इकोनॉमी का, आर्ट एंड कल्चर का और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स का फाउंडेशन बैच देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, एक बार रूट ऐप को डाउनलोड जरूर करें, वहाँ पर इन कोर्सेज को विजिट करें। इसी के साथ रूट ऐप पर बहुत सारा फ्री कंटेंट भी है जो आपको वहाँ पर मिल सकता है। आइए देखते हैं next question. The Petra Dura decoration method became more popular during its reign. प्राचीनकारी पेट्रा डुरा सजावट पद्धति किसके राजकाल में अधिक जनप्रिय हुई? A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan, D Aurangzeb. इसका सही आंसर है सी शाहजहां। इसका सबसे अच्छा इस्तेमाल हम देखते हैं ताजमहल में, जो शाहजहां ने बनवाया था। इसकी शुरुआत जहांगीर के टाइम से ही हो गई थी और जहांगीर के टाइम पर मोती मस्जिद, दीवान आम, दीवान खास, जामिया मस्जिद, इन सब जगहों पर पेट्रा डोरा का इस्तेमाल किया गया। पेट्रा डोरा को प्राचीन करी भी बोला जाता था। पेट्रा डोरा का सबसे पहला इस्तेमाल जहांगीर की पत्नी नूरजहां ने किया था अपने पिता इमाद उद-दौला के मकबरे में। आइए देखते हैं next question. To which deity was the beautiful temple of Tanjore built by emperor Raja Raja dedicated? सम्राट राजा राजा द्वारा बनाया गया तंजोर का सुंदर मंदिर किस देवता को समर्पित थे? A Brahma ji, B Shiv ji, C Mahavir ji, D Murugan. इसका सही आंसर है फ्रेंड्स बी शिव जी। राज राजा ने राज राजा ने तंजौर में शिवजी का मंदिर बनवाया, जिसको हम बृहदेश्वर टेम्पल बोलते हैं। और बृहदेश्वर टेम्पल का शिखर सबसे लंबे शिखरों में से एक है हिंदुस्तान के अंदर। राज राजा को उलांगेन पेरुमल भी कहा जाता था और ये चोला वंश के बहुत प्रमुख राजा थे, जिन्होंने राज किया 1985 से लेकर 114 एडी तक। इनके पुत्र थे राजेंद्र वन, जिन्होंने गंगई कोंडा चोलपुरम शहर की स्थापना की थी और इस शहर में प्रसिद्ध राजेश्वरम मंदिर का निर्माण करवाया था। और चोला साम्राज्य के दौरान हमको पंचायत जैसा सिस्टम देखने को मिलता है, जिसका उल्लेख हमको मिलता है उत्तर मेरू शिलालेख में, जो जारी की गई थी पराकांत चोला के टाइम पर। इस पॉइंट को भी फ्रेंड्स नोट करिएगा। आइए देखते हैं next question. Aurangzeb defeated dash in the battle of Samugarh. Samugarh के युद्ध में औरंगजेब ने डैश को हराया। A Shah Shuja, B Dara Shikoh, C Murad, D Shahjahan. Aurangzeb ने दारा शिकोह को हराया था समूगढ़ के युद्ध में, तो इसका आंसर हो जाएगा बी दारा शिकोह। इस युद्ध के बाद मार्च 1659 में एक और युद्ध होता है, जिसको हम देवराय का युद्ध बोलते हैं, जो अजमेर के पास एक जगह है, वहां पर हुआ था। और इस युद्ध के बाद दारा शिकोह हार जाते हैं और उनकी हत्या की जाती है, जिसके बाद औरंगजेब की मुगल साम्राज्य पर पकड़ काफ़ी स्ट्रांग हो जाती है। दारा शिकोह ने दो इंपॉर्टेंट किताबें लिखी थीं, जिसमें से पहली है मजमा उल बहरीन और दूसरी है सिर अकबर। सिर अकबर के अंदर उन्होंने उपनिषदों का ट्रांसलेशन किया था पर्शियन लैंग्वेज में। आइए देखते हैं next question. With reference to 8 August 1942 in Indian history, which one of the following statements is correct? भारतीय इतिहास में 8 अगस्त 1942 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? A the Quit India resolution was adopted by the AICC. Bharat छोड़ो प्रस्ताव AICC द्वारा अपनाया गया था। B the Viceroy Executive Council was expanded to include more Indians. C the Congress ministries resigned in 7 provinces. D Cripps proposed an Indian Union with full dominion status once the Second World War was over. इसका सही आंसर है A the Quit India resolution was adopted by the AICC. ये रेजोल्यूशन कांग्रेस ने इसलिए पास किया था क्योंकि क्रिप्स का प्रपोजल फेल हो गया था। क्रिप्स यहाँ पर इंडिया को डोमिनियन स्टेटस दे रहा था जो इंडिया को उस समय मंजूर नहीं था। इंडिया इस समय पूर्ण स्वराज चाहता था, कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहता था। यह प्रस्ताव कांग्रेस ने वार्धा में पास किया था जो बॉम्बे में है। इसी मूवमेंट के दौरान गांधी जी ने स्लोगन दिया था, डू और डाई, करो या मरो। आइए देखते हैं next question. Who among the following is associated with Songs from Prison, a translation of ancient Indian religious relics in English? निम्नलिखित में से कौन सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन से जुड़ा है जो प्राचीन भारतीय धार्मिक गीतों का अंग्रेजी में अनुवाद है? A Bal Gangadhar Tilak, B Jawaharlal Nehru, C Mohandas Karamchand Gandhi, D Sarojini Naidu. यहाँ पर सही आंसर है सी मोहनदास करमचंद गांधी। गांधी जी ने इनका अनुवाद किया था यरवदा जेल में। गांधी जी ने अफ्रीका में एक न्यूज़पेपर चालू किया था इंडियन ओपिनियन 1903 में। गांधी जी ने नवजीवन नाम का एक साप्ताहिक अखबार चालू किया था गुजराती में, जो अहमदाबाद से निकलता था। इसी के साथ उन्होंने यंग इंडिया नाम का एक साप्ताहिक अखबार अंग्रेजी में चालू किया था और फिर बाद में उन्होंने एक हरिजन नाम की जर्नल चालू की थी 1932 में। यरवदा जेल के अंदर ही हम देखते हैं कि गांधी जी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच में फेमस पूना पैक्ट साइन होता है। इस बात को भी नोट करिएगा। आइए देखते हैं next question. In the federation established by the Government of India Act 1935, residuary power were given to the 1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां दी गई थी। ए फेडरल लेजिस्लेचर को, बी गवर्नर जनरल को, सी प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को, डी प्रोविंशियल गवर्नर को। यहाँ पर सही आंसर है बी गवर्नर जनरल को। 1935 के एक्ट ने डायआर्की, जिसको हम द्विशासन बोलते हैं, उसको वो केंद्र में लेकर आया था, राज्य के लेवल पर, प्रोविंशियल लेवल पर उसको ख़त्म कर दिया था। 1919 के एक्ट, जिसको हम मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म बोलते हैं, उसने डायआर्की को प्रोविंशियल स्तर पर लागू किया था। आइए देखते हैं next question. The object of the Butler Commission of 1927 was to.
1927 की बटलर समिति का उद्देश्य था A define the jurisdiction of the central and provincial government, केंद्र और प्रांतीय सरकारों के अधिकार क्षेत्र को परिभाषित करे। Define the powers of secretary of states for India, Bharat के राज सचिव की शक्तियों को परिभाषित करे। C impose censorship on Indian press, राष्ट्रीय प्रेस पर सेंसरशिप लागू करे। D improve the relationship between government of India and the Indian states, Bharat सरकार और भारतीय राज्यों के बीच संबंधों में सुधार। यहाँ पर सही आंसर है डी, भारत सरकार और भारतीय राज्यों के बीच संबंधों में सुधार। बटलर कमीशन का फ्रेंड्स यही ऑब्जेक्टिव था। आइए देखते हैं next question. The Swadeshi and boycott were adopted as methods of struggle for the first time during the Swadeshi और बहिष्कार को किसके दौरान पहली बार संघर्ष के तरीकों के रूप में अपनाया गया था? A agitation against the partition of Bengal, Bengal विभाजन के खिलाफ आंदोलन, home rule movement, non cooperation movement, असहयोग आंदोलन, visit of the Simon Commission to India. यहाँ पर सही ऑप्शन है ए, बंगाल विभाजन के आंदोलन में। फ्रेंड्स, स्वदेशी और बॉयकॉट का यहाँ पर यह मतलब है कि हमको हमारे देश की बनी हुई चीज़ों को इस्तेमाल करना है स्वदेशी, और बॉयकॉट यानी कि बहिष्कार करना है अंग्रेज़ों की चीज़ों का, ब्रिटिश के लाए हुए गुड्स का और प्रोडक्ट्स का। बंगाल विभाजन 1905 में किया गया था लॉर्ड कर्जन द्वारा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सत्यशोधक समाज ऑर्गेनाइज्ड, सत्यशोधक समाज का आयोजन। A a movement for upliftment of tribals in Bihar, B a temple entry movement in Gujarat, C an anti caste movement in Maharashtra, D a peasant movements in Punjab. यहाँ पर सही ऑप्शन है सी, महाराष्ट्र में एक जाति विरोधी आंदोलन था सत्यशोधक समाज। इसकी स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी पुणे महाराष्ट्र में 24 सितंबर 1873 में। यहाँ पर उनका मुख्य उद्देश्य था कि वो दलित, शूद्र और महिलाओं को एजुकेशन दें, सोशल राइट्स दें, जस्टिस दें और उनको पॉलिटिकल एक्सेस दें। यहाँ पर उनकी पत्नी सावित्री बाई भी उनकी सहायता करती हैं और सावित्री बाई को इंडिया की पहली फीमेल टीचर के रूप में भी जाना जाता है। इन्होंने महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए काफ़ी काम किया। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव किससे संबंधित हैं? A social reform, B education reform, C reform in police administration, D constitutional reform. इसका आंसर है डी संवैधानिक सुधार। ये रिफॉर्म्स एडविन मॉन्टेग्यू जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे और लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो वाइसरॉय थे इंडिया के, उन दोनों ने मिलकर बनाए थे। इनको लागू किया गया था 1921 में। इन रिफॉर्म्स के तहत इंडिया में बाइकैमरल लेजिस्लेचर को इंट्रोड्यूस किया जाता है, यानी कि दो संसदीय विधानमंडल आता है केंद्र में, और साथ में हम देखते हैं कि प्रांतों में प्रोविंसेस पर डायआर्की आता है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं द्वैत शासन। आइए देखते हैं next question. The partition of Bengal made by Lord Curzon in 1905 lasted until 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया बंगाल का विभाजन कब तक चला? A the First World War when Indian troops were needed by the British and the partition was ended. प्रथम विश्व युद्ध जब अंग्रेजों को भारतीय सैनिकों की जरूरत थी और विभाजन समाप्त हो गया था। B King George fifth abrogated Curzon's Act at the Royal Durbar in Delhi in 1911। King George ने 1911 में दिल्ली दरबार में इस अधिनियम को निरस्त कर दिया था। C Gandhi ji launched his civil disobedience movement. D the partition of India in 1947 when East Bengal became East Pakistan. यहाँ पर इसका सही आंसर है बी किंग जॉर्ज ने इसको दिल्ली के रॉयल दरबार में जो 1911 में हुआ था उस समय इसको निरस्त कर दिया था। इसी दरबार में कलकत्ता से दिल्ली को राजधानी बनाया गया था ब्रिटिश साम्राज्य की। इस दरबार की काफ़ी आलोचना भी की गई थी कांग्रेस द्वारा, क्योंकि इस दरबार पर काफ़ी खर्च किया गया था और उस समय इंडिया में फेमाइन भी चल रही थी, लोग भुखमरी से मर रहे थे और यहाँ पर इतना बड़ा खर्चा किया जा रहा था अंग्रेजों के राजा के ऊपर। इसको लेकर कांग्रेस ने आलोचना की थी। आइए देखते हैं next question. The Radcliffe Committee was appointed to. Radcliffe समिति को नियुक्त किया गया था A to solve the problem of minorities in India, Bharat में अल्पसंख्यकों की समस्या का समाधान के लिए। B give effect to the Independence Bill. C delimit the boundaries between India and Pakistan, Bharat और पाकिस्तान के बीच की सीमाओं का परिसीमन करना। D inquiry into the riots in East Bengal, पूर्वी बंगाल में दंगों की जांच करने के लिए। रेडक्लिफ कमेटी को भारत और पाकिस्तान के बीच बाउंड्री या सीमा निर्धारित करने के लिए बनाया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to which dynasty did Magadh ruler Bimbisara belong. Magadh के शासक बिंबिसार किस राजवंश के थे? ए नंद राजवंश, बी हर्यक राजवंश, सी लिच्छवी कुल, डी शिशुनाग कुल। बिंबिसार हर्यक राजवंश को बिलोंग करते थे। बिंबिसार हर्यक वंश के संस्थापक भी थे और इनके पुत्र थे अजातशत्रु। बिंबिसार गौतम बुद्ध और महावीर के समकालीन थे। इनके पुत्र अजातशत्रु ने पहली बौद्धिक संगति बुलाई थी राजगीर में। अजातशत्रु के पुत्र थे उदयन, जिन्होंने पाटलिपुत्र का निर्माण कराया और उसको अपनी राजधानी बनाया। Raja Bhoj, a great advocate of literature and art, belong to which of the following dynasty. साहित्य और कला का बहुत बड़ा हिमायती राजा भोज निम्न में से किस राजवंश से संबंधित था? A Karkota, B Utpal, C Parmar, D Gurjara Pratihara. इसका सही आंसर है सी परमार। राजा भोज परमार कुल को बिलोंग करते थे। राजा भोज ने 1010 एडी से लेकर 1055 एडी तक रूल किया।
इन्होंने राजेंद्र चोला के साथ और गंगई देव कालाचूरी के साथ संधि की थी और इस संधि के बाद इन्होंने जयसिम्हा टू को हराया जो चालुक्य के राजा थे। इन्होंने परमेश्वर परम भट्टरक की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tipu Sultan was the ruler of which state? Tipu Sultan किस राज्य के शासक थे? A Hyderabad, B Madurai, C Mysore, D Vijayanagar. यहाँ पर सही आंसर है सी मैसूर। टीपू सुल्तान 1782 से लेकर 1799 तक मैसूर के शासक थे। मैसूर और अंग्रेजों के बीच की लड़ाई को एंग्लो मैसूर वॉर बोला जाता है। पहली लड़ाई के बाद यहाँ पर उनके बीच ट्रीटी होती है, ट्रीटी ऑफ मद्रास। दूसरी लड़ाई के बाद होती है ट्रीटी ऑफ मैंगलोर। तीसरी लड़ाई के बाद ट्रीटी ऑफ श्रीरंगापट्टनम साइन होती है और आखिरी लड़ाई जिसमें टीपू सुल्तान की मौत हो जाती है, उसके बाद लॉर्ड वेलेस्ली सबसे बड़ी अलायंस साइन करते हैं मद्रास के साथ। टीपू सुल्तान ने रॉकेट के संचालन की व्याख्या की थी और उन्होंने एक सैन्य मैनुअल भी लिखा था जिसको बोला जाता है फितुल मुजाहिदीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is considered the author of the Sanskrit work Panchatantra? Sanskrit रचना पंचतंत्र का लेखक किसे माना जाता है? A Vishnu Sharma, B Charak, C Sushruta, D Bhavabhuti. यहाँ पर सही आंसर है ए विष्णु शर्मा। चरक ने चरक संहिता लिखी थी, सुश्रुत ने सुश्रुत संहिता लिखी थी। भावभूति ने मालती माधव और महावीरा चरित्र नाम की किताबें लिखी थी। यहाँ पर प्रमुख कवि और उनकी किताबों के बारे में दिया गया है, इसको आप ध्यान से देख सकते हैं, इनमें से कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in 1887 who founded the Indian National Social Conference? सन 1887 में भारतीय राष्ट्रीय समाज कांग्रेस की स्थापना किसने की? A Bal Gangadhar Tilak, B M G Ranade, C Gopal Krishna Gokhale, D Ram Prasad Bismil. इसका सही आंसर है बी एम जी रानाडे। वो प्रार्थना समाज के भी संस्थापक थे और साथ में वो एक न्यूज़पेपर इंदु प्रकाश के संस्थापक भी थे। इनकी पत्नी रमाबाई ने सेवा सदन की संस्थापना की थी। इन्होंने एक सामाजिक और राजनीतिक संगठन पूना सार्वजनिक सभा की भी संस्थापना की थी। बाद में इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Todarmal was related to whom during the reign of Akbar? Akbar के शासनकाल में टोडरमल किससे संबंधित था? A music, B literature, C land revenue भू राजस्व सुधार, डी लॉ यानी कि कानून। यहाँ पर सही आंसर है सी भू राजस्व सुधार। अकबर के टाइम पर हम देखते हैं कि अकबर के राज दरबार में नौ रत्न थे, उनकी लिस्ट यहाँ पर दी गई है, इसको आप रेफर कर सकते हैं, इनमें से किसी पर भी क्वेश्चन आ सकता है। आइए देखते हैं next question. Wellesley establish the Fort William College at Calcutta because. Wellesley ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की क्योंकि उन्होंने लंदन में निर्देशक मंडल द्वारा ऐसा करने के लिए कहा गया था। वो भारत में प्रचय शिक्षा में रुचि को पुनर्जीवित करना चाहते थे। वो विलियम कैरी और उनके सहयोगियों को रोजगार प्रदान करना चाहते थे।
वो भारत में प्रशासनिक उद्देश्य के लिए ब्रिटिश नागरिकों को चाहता था। यहाँ पर सही आंसर है डी, वो इंडिया में फोर्ट विलियम कॉलेज इसलिए बनाना चाहते थे क्योंकि वो चाहते थे कि ब्रिटिश नागरिक इंडिया में आकर ट्रेनिंग लें ताकि वो इंडिया को अच्छे से समझ पाएँ और इंडिया में अच्छे से नौकरी कर पाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with reference to the history of India, Ulgulan और the great tumult is the description of which of the following events. Bharat के इतिहास के संदर्भ में उलगान या महाकोलाहल निम्नलिखित में से किस घटना का वर्णन करता है? ए रिवोल्ट ऑफ 1857, 1921 का मोपिला विद्रोह, 1859 और 60 का नील विद्रोह, या फिर डी बिरसा मुंडा का 1899 और 1900 का विद्रोह। यहाँ पर सही आंसर है डी बिरसा मुंडा का 1899 और 1900 का विद्रोह। बिरसा मुंडा मुंडा जनजाति से आते थे जो छोटा नागपुर प्लेटू के इधर है, आज के हिसाब से झारखंड वाले एरिया में। इन्होंने अंग्रेजों की नीतियों के खिलाफ आंदोलन किया था। आइए देखते हैं next question. Who was the viceroy of India at the time of first census of India? Bharat की पहली जनगणना के समय भारत के वायसराय कौन थे? A Lord Dufferin, B Lord Lytton, C Lord Auckland, D Lord Mayo. इसका सही आंसर है D Lord Mayo. Friends, governor general और वायसराय पर काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। आइए कुछ प्रमुख वायसरायों के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। लॉर्ड वेलेस्ली ने सब्सिडरी अलायंस सिस्टम लाया था 1798 में। लॉर्ड विलियम बेंटिक पहले गवर्नर जनरल थे इंडिया के। इन्होंने सती प्रथा को ख़त्म किया था और चार्टर्ड एक्ट आया था इनके समय पर 1833 का। लॉर्ड हार्डिंग वन, इनके समय पर हम देखते हैं कि पहला एंग्लो सिख युद्ध हुआ था और ट्रीटी ऑफ लाहौर साइन की गई थी। इन्होंने फीमेल इन्फेंटिसाइड को बंद किया था, यानी कि भ्रूण हत्या को बंद किया था। लॉर्ड लिटन के दौरान हम देखते हैं कि वर्नेकुलर प्रेस एक्ट साइन होता है, आर्म्स एक्ट साइन होता है, दूसरा अफगान युद्ध लड़ा जाता है और यहाँ पर और क्वीन विक्टोरिया को केसर हिंद का टाइटल दिया जाता है। लॉर्ड रिपन के दौरान हम देखते हैं कि वर्नेकुलर प्रेस एक्ट को हटा दिया जाता है, पहला फैक्ट्री एक्ट आता है लॉर्ड रिपन के दौरान। गवर्नमेंट यहाँ पर लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के लिए रेजोल्यूशन लाती है। इल्बर्ट बिल की कंट्रोवर्सी भी इनके टाइम पर हुई थी और एजुकेशन के लिए हंटर कमीशन का गठन किया जाता है लॉर्ड रिपन के शासनकाल के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following never became the president of Indian National Congress? कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कभी नहीं बने? A Bal Gangadhar Tilak, B Subhash Chandra Bose, C Gopal Krishna Gokhale, D Annie Besant. यहाँ पर सही आंसर है ए बाल गंगाधर तिलक। वो कभी भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट नहीं बने। अगला क्वेश्चन है, who founded the Rashtrakuta dynasty? Rashtrakuta वंश की संस्थापना किसने की? A Krishna one, B B Danti Durga, C Indra two, D none of these. यहाँ पर सही ऑप्शन है बी डंटी दुर्गा ने राष्ट्रकूटा राजवंश की संस्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है which of the following was build by Krishna one. Krishna one जो राष्ट्रकूटा वंश के राजा थे उनके द्वारा क्या बनवाया गया था? A Ellora caves, B Ajanta caves, C Shiv temple of Ellora, D none of these. यहाँ पर सही आंसर है C Shiv temple of Ellora, जिसको हम कैलाशनाथ टेम्पल भी बोलते हैं। इस टेम्पल की खास बात यह है कि ये एक ही पहाड़ से बनाया गया है, यानी कि एक ही पत्थर से बनाया गया है, इसलिए इसको मोनोलिथिक बोलते हैं। यहाँ पर एक बहुत बड़े पहाड़ को काट कर इस मंदिर को बनाया गया है। ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर भी आता है। आइए देखते हैं next question, whose holy book is Tripitaka. Tripitaka किसका पवित्र ग्रंथ है? A Buddhist, B Hindu, C Jain, D Sikh. Tripitaka बौद्धिक धर्म ग्रंथ है। तीन पिटक देखने को मिलते हैं हमको यहाँ पर। पहला है सूत पिटक, दूसरा है विनय पिटक, तीसरा है अभिधम्म पिटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने निर्वाण कहाँ प्राप्त किया था? A Gaya, B Kushinagar, C Nalanda, D Sarnath. सही आंसर है बी कुशीनगर। इस घटना को महापरिनिर्वाण बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which ruler of Mewar got the Vijay Stambh built in Chittor. Mewar में विजय स्तंभ किस राजा ने बनवाया? A Rana Kumbha, B Rana Sanga, C Raimal, D Mokal. यहाँ पर सही आंसर है ए राणा कुंभा। सरंगपुर की लड़ाई जीतने के बाद राणा कुंभा ने 1437 में ये विजय स्तंभ बनवाया था। इन्होंने इस लड़ाई में सुल्तान महमूद खिलजी को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Mughal emperor build the famous Takht e Taus, peacock throne जिसको हम बोलते हैं। किस मुगल सम्राट ने प्रसिद्ध तख्त ए ताउस मयूर सिंहासन बनवाया था? A Babur, B Akbar, C Jahangir, D Shahjahan. इसका सही आंसर है डी शाहजहां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was a philosopher and theologian from India during early eighth century who consolidated the doctrine of Advaita Vedanta. आठवीं शताब्दी की शुरुआत में भारत में एक दार्शनिक और धर्मशास्त्री कौन थे जिन्होंने अद्वैत वेदांत के सिद्धांत को समेकित किया? A Adi Shankaracharya, B Dnyaneshwar, C Eknath, D Madhav Acharya. इसका आंसर है ए आदि शंकराचार्य। इन्होंने ही अद्वैतवाद की फिलॉसफी दी थी। उसके बाद रामानुज आचार्य जी ने द्वैतवाद की फिलॉसफी दी और इस साल हम देखते हैं कि रामानुज आचार्य जी के ऑनर में स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी को बनाया गया है, जिसका इनॉग्रेशन स्वयं मोदी जी ने किया था। आइए देखते हैं next question. The capital of the kingdom Pallavas was. पल्लवों के राज की राजधानी डैश थी। A Mysore, B Madras, C Kannauj, D Kanchipuram. यहाँ पर सही आंसर है डी कांचीपुरम। कांचीपुरम में फ्रेंड्स प्रसिद्ध मंदिर भी हैं और ये एक एजुकेशन सेंटर था पल्लवों के दौरान। इसके अलावा हम देखते हैं कि पल्लव राजाओं ने मामल्लापुरम में काफ़ी मंदिर बनवाए। सबसे फेमस मंदिर है शोर टेम्पल, जिसको सात रथ मंदिर भी बोला जाता है।
वो एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के नेपोलियन के रूप में किसे जाना जाता है? Who is known as Napoleon of South India? A Rajendra Chola, B Rajadhiraja, C Aditya Chola, D Rajendra two. सही आंसर है ए राजेंद्र चोला। राजेंद्र चोला पहले ऐसे दक्षिण भारत के राजा थे जिन्होंने जिन्होंने पाला वंश के महिपाल को हराया था और उन्होंने उसके बाद गंगई कोंडा चोलपुरम की स्थापना भी की थी और खुद को उपाधि भी दी थी गंगई कोंडा की। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस चोल शासक को लोकप्रिय रूप में गंगा का विजेता कहा जाता है? A Vijayalaya Chola, B Gandharvaditya Chola, C Parantaka Chola प्रथम, डी राजेंद्र चोला प्रथम। इसका सही आंसर है डी राजेंद्र चोला प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the military commanders who ruled in Vijayanagar were called. Vijayanagar में शासन करने वाले सैन्य कमांडरों को डैश कहा जाता था। ए राया, बी आमिर, सी या नन ऑफ these. यहाँ पर सही आंसर है सी अमर नायक। विजयनगर शासन के दौरान हम देखते हैं कि द्रविड़ा स्टाइल जो थी टेम्पल आर्किटेक्चर की, उसके अंदर कल्याण मंडप ऐड होता है और, और यहाँ पर जो अलग-अलग प्रांतों में अमर नायक थे उनके द्वारा भी नायक शैली की शुरुआत होती है द्रविड़ा स्टाइल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following founded the Bahmani kingdom. निम्नलिखित में से किसने बहमनी साम्राज्य की स्थापना की? A Hasan Gangu, B Firoz Shah Bahmani, C Ahmad Shah, D Mahmud Gawan. यहाँ पर सही आंसर है हसन गंगू। इनको महमूद शाह बहमनी नाम से भी जाना जाता है। 1348 में बहमनी किंगडम की स्थापना की गई थी। 1337 में विजयनगर किंगडम की स्थापना की गई थी हरिहरा एंड बुक्का द्वारा। ये दोनों किंगडम स्थापित हुए थे मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following dynasty does not belong to the Vijayanagar empire. निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश विजयनगर साम्राज्य से संबंधित नहीं है? ए संगम राजवंश, बी सुल्व राजवंश, सी तुलवस राजवंश, डी मामलुक राजवंश। यहाँ पर सही ऑप्शन है डी मामलुक राजवंश। ये राजवंश को हम गुलाम राजवंश के नाम से भी जानते हैं और ये और ये हमको दिल्ली सल्तनत के अंदर देखने को मिलता है। विजयनगर अंपायर के अंदर चार राजवंश थे, तीन तो यहाँ पर दिए हुए हैं। चौथा राजवंश था एरावेडु राजवंश, जो कि आखिरी राजवंश था। कृष्णदेव राया जो सबसे प्रसिद्ध राजा हैं विजयनगर अंपायर के, वो आते थे तुलवा राजवंश थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, from which of the following sites in the Indian subcontinent were the first hominid fossils discovered. भारतीय उपमहाद्वीप में निम्नलिखित में से किस स्थल से पहले होमोनाइड जीवाश्मों की खोज की गई? A Damdama, B Rakhigarhi, C Sarai Nahar Rai, D Hathnora. इसका सही आंसर है डी हथनोरा। ये जगह हमको मध्य प्रदेश में मिलती है। इसके अलावा दूसरी जगह जहाँ से हमको होमोनाइट फॉसिल्स मिलते हैं इंडिया में, वो है उड़ई, जो हमको तमिलनाडु में मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1863 में रॉबर्ट ब्रूस फुट को हस्त कुठार कहाँ से मिला था? In 1863 from where did Robert Bruce Foote get a hand axe? A Attirampakkam, B Vadamadurai, C Pallavaram, D Sandankallu. यहाँ पर सही आंसर है C Pallavaram. Robert Bruce Foote ने पल्लावरम की खोज की थी और पल्लावरम प्राग ऐतिहासिक काल की खोजे जाने वाली सबसे पहली साइट थी, इसलिए रॉबर्ट ब्रूस फुट को father of Indian pre history भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राग ऐतिहासिक स्थल नहीं है? Which of the following is not a pre historic site? A Kausambi, B Nevasa, C Burzahom, D Brahmagiri. यहाँ पर सही आंसर है कौशाम्बी। कौशाम्बी हमको महाजनपद काल के समय देखने को मिलता है। बुर्जाहोम कश्मीर में है, जहाँ पर हम देखते हैं कि ह्यूमन और डॉग को एक साथ दफनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेखीय मापन के लिए हाथी दांत का पैमाना कहाँ से प्राप्त हुआ है? Option A Lothal, B Dholavira, C Kalibangan, D Surkotada. यहाँ पर सही आंसर है ए लोथल। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान लोथल में हम देखते हैं कि हाथी दांत का पैमाना यूज़ किया जाता है चीज़ें नापने के लिए। लोथल एक डॉकयार्ड है, यानी कि बंदरगाह है, जहाँ पर हमको ये चीज़ देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which deity was worshipped by the people of Indus civilization? Sindhu सभ्यता के लोग किस देवता की पूजा करते थे? A Pashupati, B Krishna, C Vishnu, D Varun. यहाँ पर सही आंसर है ए पशुपति। पशुपति सील हमको मोहनजोदारो से मिलती है। सील के अंदर एक योगी को दिखाया गया है जिनको हम भगवान शिव का स्वरूप मानते हैं। उनके यहाँ पर तीन मुख दिखाए गए हैं और यहाँ पर वो पशुओं से घिरे हुए हैं। इस सील के अंदर हमको एलिफेंट, टाइगर, बफेलो, राइनासोरस और पाँव के इधर दो डियर देखने को मिलते हैं। इस सील को प्रोटो शिवा सील भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year Goa was captured by Portuguese? A 1512, B 1510, C 1516, D 1515। यहाँ पर सही आंसर है बी 1510। गोवा को पोर्चुगीज गवर्नर अल्फांसो अल्बुकर्क ने कैप्चर किया था बीजापुर से और 1530 में गोवा को पोर्चुगीज की राजधानी डिक्लेयर कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following newspaper was written by Lokmanya Tilak during Indian National Movement?
लोकमान्य तिलक द्वारा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान कौन सा समाचार पत्र लिखा गया था? ए बंगाली, बी युगांतर, सी अमृत बाजार पत्रिका, डी केसरी। यहाँ पर सही आंसर है केसरी और इसको अंग्रेजी भाषा में लिखा जाता था। बंगाली पेपर सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने चालू किया था, युगांतर बारीन्द्र कुमार घोष ने चालू किया था, अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष और मोतीलाल घोष जी ने चालू की थी। इसके अलावा हम देखते हैं कि लोकमान्य तिलक जी ने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की संस्थापना की थी 1884 में। इन्होंने स्लोगन दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। लोकमान्य तिलक जी ने All India Home Rule League की शुरुआत की थी। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच जो लखनऊ समझौता हुआ था उसको कराने में इनकी बहुत बड़ी भूमिका थी। इन्होंने एक अंग्रेजी पत्रकार भी निकाला था जिसका नाम था मराठा। इनकी प्रसिद्ध किताब है गीता रहस्य और वेदों का आर्टिक ग्रह। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, शिलापादिकरण और मणिमेघ। नेक्स्ट क्वेश्चन है शिलापादिकरण और Manimekalai are the famous ancient books written in which language? A Tamil, B Kannada, C Sanskrit, D Telugu. Silappatikaram और मणिमेघलई तमिल भाषा में लिखी गई हैं। शिलापादिकरण के लेखक हैं इलंगो अदिगल और मणिमेघलई लिखी गई है सित्तालाई सतनार द्वारा। ये दोनों किताबें तीसरी संगम लिटरेचर के दौरान देखने को मिलती हैं। दक्षिण भारत में तीन संगम हुई थी। पहली संगम मदुरई में आयोजित हुई थी, दूसरी संगम कपाटपुरम में आयोजित हुई थी और तीसरी संगम फिर से मदुरई में आयोजित की गई थी। पहली संगम से हमको कोई भी लिखित अवशेष नहीं मिलते हैं। दूसरी संगम से हमको तोलकपियम मिलती है जिसको लिखा गया था तोलकपियार द्वारा। इसके अलावा और भी जो इम्पोर्टेंट बुक हैं संगम्स की वो यहाँ पर लिखी हुई हैं, इनको आप नोट कर सकते हैं। आइए देखते हैं next question, during which administration was Ashtapradhan Mandal the name of council of ministers? किस प्रशासन के दौरान अष्टप्रधान मंडल मंत्री परिषद का नाम था? A Gupta, B Maurya, C Kakatiya, D Maratha. यहाँ पर सही आंसर है मराठा। अष्टप्रधान मंडल के अंदर कौन कौन सी पोस्टें थी उन सब का विवरण यहाँ पर दिया गया है, इनको आप नोट कर सकते हैं। इनमें से किसी पर भी क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which governor general's reign was the first train service started in 1853? 1853 में रेल सेवा किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में शुरू की गई? A Lord William Bentinck, B Lord Cornwallis, C Lord Canning, D Lord Dalhousie. यहाँ पर सही आंसर है डी लॉर्ड डलहौजी।
लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल के दौरान दूसरा एंग्लो सिख युद्ध लड़ा गया था। निचले वर्मा का अधिग्रहण भी किया गया था। इन्होंने ही डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का सिद्धांत दिया था। इनके टाइम पर एजुकेशन की फील्ड में वुड्स डिस्पैच आता है 1854 में और इंडिया में पहली रेलवे 1853 में बॉम्बे से लेकर थाने तक चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेख निजामुद्दीन औलिया किसके शिष्य थे? A Sheikh Alauddin Sabir, B Khwaja Moinuddin Chishti, C Baba Farid, D Sheikh Ahmad Sirhindi. यहाँ पर सही आंसर है बी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। सूफीइज्म के अंदर हम चार प्रमुख सूफी आदेश देखते हैं। पहला है चिश्ती, दूसरा है कदरिया, तीसरा है सोहरावर्दी और चौथा है नक्शबंदी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का मकबरा है अजमेर में, जिसको बनवाया गया था गियासुद्दीन खिलजी द्वारा। निज़ामुद्दीन औलिया के प्रसिद्ध शिष्य थे अमीर खुसरो, जिनको कवाली का पिता भी कहा जाता है और उनको भारत का तोता भी कहा जाता है। अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पर भी दिल्ली सल्तनत में थे और उनने कुछ प्रमुख किताबें लिखी दिल्ली सल्तनत के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is mainly associated with historical Jallianwala Bagh massacre? ऐतिहासिक जलियांवाला बाग हत्याकांड से मुख्य रूप से कौन जुड़ा है? A Lord Ripon, B Lord Curzon, C General Dyer, D Lord Dalhousie. यहाँ पर सही आंसर है सी जनरल डायर। उस समय फ्रेंड्स इंडिया के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड। उनके टाइम पर ही हम देखते हैं कि लखनऊ संधि होती है, चंपारण सत्याग्रह भी इनके टाइम पर होता है, जो गांधी जी का पहला प्रमुख सत्याग्रह था भारत में। यहाँ पर 1917 में मॉन्टेग्यू की अगस्त घोषणा होती है, जहाँ पर यह बोला जाता है कि ब्रिटिश साम्राज्य चाहता है कि इंडिया को डोमिनियन स्टेटस मिले आने वाले समय में। रॉलेट एक्ट 1919 का इनके शासनकाल में ही आता है, जिसका शांतिपूर्ण विद्रोह करने के लिए ही जलियांवाला बाग में लोग इकट्ठे हुए थे। इसके बाद हम देखते हैं कि गांधी जी असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन चालू करते हैं इसी समय में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, from which site in the Harappan culture evidence of pair burials of man and women have been found? Harappa संस्कृति के किस स्थल से स्त्री और पुरुषों के युग्म शवांशों का साक्ष्य प्राप्त होता है? A Mohenjodaro, B Lothal, C Kalibangan, D Harappa का कब्रिस्तान। फ्रेंड्स, इसका सही आंसर है डी हड़प्पा का कब्रिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following is the founder of Swatantrata Party? किसने स्वतंत्रता पार्टी की स्थापना की? A Gopal Krishna Gokhale, B Vallabh Bhai Patel, C Kamaraj ji, D C Rajagopalachari. यहाँ पर सही आंसर है डी सी राजागोपालाचारी इंडिया के आखिरी गवर्नर जनरल भी थे। इसी के साथ वो वो अप्रैल 1952 में मद्रास के चीफ मिनिस्टर बनते हैं और उस समय वो कांग्रेस पार्टी में थे। मगर कुछ समय बाद 1959 में कांग्रेस को छोड़कर वो खुद की एक पार्टी चालू करते हैं जिसका नाम होता है स्वतंत्रता पार्टी। सी राजागोपालाचारी जी को 1955 में भारत रत्न भी दिया गया था। यहाँ पर गोपाल कृष्ण गोखले भी हैं ऑप्शन में, आइए इनके बारे में कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं। 1905 के बनारस अधिवेशन में वो कांग्रेस के अध्यक्ष थे। 1905 में ही उन्होंने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी। वो सार्वजनिक सभा पत्रिका से भी जुड़े थे जो चालू की थी गोविंद रानाडे ने। 1908 में गोखले जी ने रानाडे इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक्स की स्थापना की। उनने एक अंग्रेजी साप्ताहिक पत्रकार भी चालू किया था जिसका नाम था the Hitavada, the People's Paper.
Next question है, the first viceroy of British India was. British Bharat का पहला वाइसरॉय कौन था? A Lord Cornwallis, B Lord Ripon, C Lord Canning, D Lord Dalhousie. यहाँ पर सही आंसर है सी लॉर्ड कैनिंग। वो पहले वाइसरॉय थे इंडिया के। लॉर्ड कैनिंग के समय पर ही 1857 का विद्रोह होता है और इनके समय पर 1857 में कलकत्ता, मद्रास और बॉम्बे में तीन विश्वविद्यालयों की संस्थापना भी की जाती है। इनके शासनकाल में ही ईस्ट इंडिया कंपनी का शासनकाल खत्म होता है और भारत सरकार अधिनियम के तहत ब्रिटिश क्राउन का शासन चालू होता है। फ्रेंड्स, अब आता है आज का last question. The leader who is known as the grand old man of India. वो नेता जिसे भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है। A Sardar Vallabh Bhai Patel, B Dadabhai Naoroji, C Bal Gangadhar Tilak, D Bipin Chandra Pal. यहाँ पर सही आंसर है बी दादा भाई नारोजी। वो पहले भारतीय मेंबर थे ब्रिटिश संसद के। 1865 और 1866 में दादा भाई नारोजी ने लंदन इंडियन सोसाइटी और द ईस्ट इंडियन एसोसिएशन की संस्थापना की थी। 1885 में दादा भाई नारोजी वाइस प्रेसिडेंट बनते हैं बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के और वो कांग्रेस के तीन बार प्रेसिडेंट बनते हैं 1886 में, 1893 में और 1906 में। दादा भाई नारोजी ने अपनी book poverty and un British rule in India में ड्रेन थ्योरी दी थी, जहां पर उन्होंने बताया था कि किस तरह ब्रिटिश साम्राज्य भारत को लूट रहा है और यहाँ से पूरा पैसा अंग्रेज अपने देश ले जा रहे हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने History के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। इन क्वेश्चंस को अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा और अगर आप डिटेलिंग के साथ पढ़ते हैं तो आपके और भी बहुत सारे टॉपिक कवर होते हैं और लगभग ढाई सौ से तीन सौ क्वेश्चन हमने इस सेशन में कवर कर लिए हैं इस तरीके से।
आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। ऐसे ही और सेशन देखने के लिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पहुंच सके। मुझे उम्मीद है आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले सेशन में। Till then bye bye and take care.